वेट तो पूरा क्लीन है लेकिन यह सामान है उन्हों ने पैला दिया एक्ष्ण में क्या हुआ उनको चाहिे था मास्क तो वह मुझसे पोछ रहे थी मुझे मास्क दे जो लेकिन फिर क्या हुआ मैं ढूणने आई जब तक उन्होंने पूरे कपड़े और पूरी अलमीरा पूरी अच्छी तरीके से खराब कर दिये थी तो मैं सोच रहे हूँ यह जो कपड़े हैं इनको में सबसे पहले अरेंज कर देती हूँ अगर कुछ टाइम से ना दो तो फिर ऐसे ही करते हैं तो चलो मैं इनको पहले अरेंज कर देती हूँ उसके बाद मैं लंच बनाऊंगी और मैंने जब यह कपड़े देखे तो सारे फोल्डेट ऑल्रेडी थे लेकिन बस उन्होंने ऐसे निकाल के और बस डाल दिये थे बैट पर तो सोचा चलो फोल्डेट तो हैं तो जल्दी-जल्दी मैं सही कर ही देती हूँ और यह मेरी साड़ी है तो यह मैंने आयन करके रखी हुई थी जो मैं डेली में पहनती हूँ तो वो भी इन्होंने बिखरा के रख दी थी यहांकि सामान नहीं मिलता ना तो फिर यह ऐसा ही करते हैं और देखे सामान देखते देखते मुझे एक फोटो आलबम मिल गया देखे देखे ब्लाउस में देख रही थी मैं पहनू लेकिन फिर मुझे अच्छा नहीं लगा तो फिर मैंने रख दिया वापस चियों के त्यों और यह है श्रे के कपड़े जब वो कृष्णा बनता है तब यह कपड़े वियर करवाती हूं मैं उसको और बहुत प्यारा एक उसका कृष्णा वाला वीडियो डाला है अगर आपने मेरा इंस्टाग्राम रेलस नहीं देखे तो प्लीस मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिये मेरे अर भी अच्छी-च्छी वीडियोस और रेलस देखने के लिए ये था मेरा शादी का आलबम फोटोग्राफ्स थे तो मैं आपको और किसी दिन जरूर दिखाऊंगी तो मैं बस सारा सामान अच्छे से रख दूँगी इस तरीके से और और भी देख लूँगी अलमारी में जो भी मुझे फैला हुआ पड़ेगा तो उसको भी मैं अरेंज करके रख दूँगी और उसकी बाद मुझे लगाई थी भूख तो ममी बोली चलो जल्दी बनालो फिर अपन मिलके खाते हैं तो पिर दुफैर को अगर ये होते हैं तो फिर इनको खिलाने के चकर में मैं ममी के साथ में खापाती हूँ अगर ये नहीं होते हैं तो मैं और ममी साथ में ही लंच करते हैं और मेरा लुक देखे यार मैं कैसी लग रही हो ये कुड़ता जब मैंने पच्छेस किया तो इसके नीचे स्कर्ट ही था लेकिन वो भी वाइट था तो वाइट मुझे अच्छा नहीं लगा तो मैंने ये वाला निव पच्छेस किया आप लोग बताएगा ये कैसा लग रहा है प्लीज अटी मैंने गुजरात से पच्छेस किया है इसका प्रिंट मुझे बहुत अच्छा लगा प्यॉर कॉटन है और बहुत जदा बहुत अमेजिंग है जब भी मैं पहनती हूँ तो सब लोग तारीफ करते है आप लोग बताएगा मेरा ये वाइट कुर्ता के नीचे ये स्कर्ट कैसा लग रहा है फ्लीज बताएगा गर्मी बहुत थी लेकिन सूचा चलो थुड़ी सा लुक चेंज कर दिया जाए तो मैंने बस लुक चेंज कर लिया आइट बेटे को मैंने पहले दे दिया था लंच बस मैं और ममी बचे हुए थे तो सूचा चलो हम और ममी मिलके ही खालेंगे इघटा बना के मुझा प्राइब प्राइब लंच करने के बाद हम साथ बहु मिलकर बना रहे हैं यह पुवे this is not माल पुवा अवारी पुवा हमारे उत्र प्रदेश में ऐसे ही पुवे बनते हैं जब शर्दियां होते हैं तो बाजरे की बहु बनते हैं वो तो और भी टेस्टी लगते हैं लेकिन यह सिंपल त पुए बगेरा बना लिए थे मैंने दःः भी जमने के लिए रख दिया था जमा दिया था और जितने भी दर्वाजे वगेरा खुलें सबको बंद कर दूंगी क्योंकि अब मैं करने जारी हूं रेस्ट लंच हो चुका है हमारा किचन क्लीनिंग हो गया है और हम में थोड़ा सा रेस्ट करूंगी और यह बताएगा यार यह कैसा लग रहा है और यह जो कड़ाई तो अभी गरम है तो मैं शाम को इसको वाश करूंगी साफ करूंगी अभी जो पूए हैं उनको मैंने ठक कर रख दिये और जैसे ही मैं रूम में आई अपने हाथ पैर मू अच्छे से वाश करके तो यार बैट पर डली थी बैट शीट और भी बहुत सामान बिखर हुआ पड़ा था तो सोचा चलो मैं उसको भी अरेंज कर ही देती हूं और यहां परणा में अपने पैरों में लगा रही हूं बॉरोलीन क्योंकि फिट की केर करना बहुत ज़रूरी है और मेरे फिट स्मूद रहते हैं आप लोग बोलते हैं आपकी फिट बहुत अच्छे तो इसका रिज़न ही यह है उसकी केर करना बहुत ज़रूरी होता है और यह जो साड़ी वगेरा थी है मैंने निकाल के रख रही हूं क्योंकि इन में करवाना है मुझे फॉल बिडिंग फॉल एंड पीको करवाना है तो सोच रही हूं मैं चलो कल शॉपिंग करने जाओंग तो इनको भी डाल के आ जाओंगी तो इतने टाइम हम लोग फ्री होते हैं तो काफी थादो थकावट लगती है और आई फील के बस अब हमें थोड़ा सा रेस्ट करना चाहिए तो मैं आदे अपोने गंटे रेस्ट करूंगी और उसके बाद मैं करूंगी वीडियो का अडि हम दृफैरे माल लेकिन मैरे लिए शाम हो जाती है स्टाइम मेरा काम स्टार्ट हो जाता है स्वाई फील कीमार के विगए और जितने भी कपड़े की जितने भी क्या सारे कप्ड़े ड्राइ अब इन अज उनको अच्छे से उठा ठीम समें रहे हूं कप्ड़े और हभी के मम्मी के मेरे सब के कपड़े उठा रही हूँ और जो यह कमरा है न यहां पर मैं सारे कपड़े खटे करती हूँ यहां पर फोल्ड करती हूँ उसके बाद डिवाइड कर देती हूँ सब के कपड़े अपने अपनी जगह पर और कपड़ी वगेरा फोल्ड कर दिये हैं ममी पापा को चाय बना कर दे दी हैं और अब मैं आपर रैडी होने लगी हूँ आप लोग देख तो रहोंगे यार इतना हैवी मेक अप किस लिए तो मैं इंस्टाग्राम का रेल्स बनाने चाहा रही हूँ आज थोड़ा सा लुक चेंज है मुझे ये वाले लुक बहुत अच्छा लगता है पर्सनली आप लुक जरूर बताएगा तो इसलिए सोचा चलो थोड़ा सा मेक अप बगर करके और रिल्स वीडियो बना लूँ अभी टाइम भी है और इसी टाइम में मैं रिल्स वीडियो बनाती हूँ इंस्टाग्राम पे तो बस मैं तयार हो जारी हूं क्रियेट कर रहं又 अगर आप लोगों को देखना है कि मैं पार्टी मेक अप लूप कैसे कर सकते हैं और मैंने कैसे यह create किया था तो उसका लिंक में आपको नीचे दे दूँगी description box में और आप और भी अगर आपको मेरा makeup tutorial देखने हैं तो प्लीज आप मेरा चानल विजिट कीशिए, playlist चेक कीशिए, वहाँ पर skincare and makeup tutorial के बहुत सारे videos हैं, बहुत help करेंगे आपको skin problem के related जैसे pimple, acne हो जाते हैं, तो उसके लिए मैंने DIY बताया है, साथी साथ मैंने makeup tutorial भी बताये हैं, daily wear के लिए, party makeup रूप के लिए, school, college या office going girl के लिए, प्लीज आपना चानल चेक आउट कीशिए, simple साई makeup कर लेती हूं मैं, simple यानि की थोड़ा सा party look type का, and उसके बाद मैं करूंगे instagram का reels video शूट, और इस तरिके से वीडियो आनी, रातकर को मैंने सुचा चलो, इस तरिके से आपको वीडियो बता दू, और यह मेरा makeup look after create my makeup tutorial, और यह मैंने पहान लिए हैं, शूटा, बताये का कैसे लग रहे हैं, आपलो बोल रहे हैं, आपलो बोल रहे हैं, आपलो प्लीज, जो भी थाइंगे परचेस करो, तो वो हमारे साथ, शेयर भी कीजएगा, तहन के बताएगा, तो सूचा चलो, मैं बता दू, बताएगा मैं कैसी लग रही हूँ, यह है मेरा लाइडा, पंके वे तो बहुत बढ़नी लगी है, और अभी वे दिनर बहुत ज़दागी है, और इसे लिए यह आपर मैं बन बना रहे हूं, यह जो मेरा लुक है, इसको करूंगी चेंज, प्रकूर तो अब मैं पहनूंगी कपड़े, बहुत ज़दा ज़दा बना रही है, इसके लि तो आगे व्लोग में क्या होता है बाद में मिलते हूं मैं आपको बस इतना अपडेट देना थे कि मैं अभी चेंज करूंगी और शावल लेकर डिनर बनाऊंगी आगे आपको ब्लोग में पता चलेगा बाई और डिनर मेरा पहले ही बन गया था क्योंकि बहुत गर्मी थी यार सो मैंने इसलिए आपके साथ डिनर वाला जो सीन था वो शूट निक्या सो सॉरी व्लोगी गर्मी बहुत थी और मैं ठकी भी थी अभी मैं जो भी मेरा मेकप मैंने किया था वो सारा सामान फैला हुआ था तो मैं इसको अरेंज करके रख रही हूँ ताकि रूम मेरा थोड़ा सा क्लीन रहे और बस मुझे क्लीन रूम बहुत अच्छा लगता है तो वो सारा सामान अच्छे से मैं रख दूंगी और मेरी ब पाइट के अंदर रख दूंगी बस यही काम रहता है मेरे डिनर बन चुका है जो भी मेरा कमरा यूनो खाला पड़ा हुआ था उनको मने अच्छे से रख दिया है ज्यों के त्यों कि हम लोग जो वीडियो बनाते हैं आप लोगों के साथ ब्लोग वगेरा शेयर करते हैं तो कही तारी चीज़ें जबदी जबदी में हट बरा हट में ऐसे ही पड़ी रहती है तो बिडियो बनाने के बाद स्रा मुन को अच्छे से रखते हैं और जाली साफ सफाइ करते हैं तो बहुत सारा काम पड़ जाता है साथ जब तक के लिए कुछ रहिए पॉजिटिव लिए है वी रहिए बाई